तो एज अ स्टूडेंट मुझे साल के ये टाइम बहुत पसंद हुआ करता था, क्योंकि इस टाइम हमारी नई स्टेशनरी आती थी, नई टेक्स्ट बुक एंड notebooks आते थे। एंड गाइस उन notebooks and text book को कवर करने के लिए हम लेते थे काफ़ी सारे कवर्स। तो आज का ये वीडियो आपको हेल्प करेगा काफ़ी सारे कवर्स के बारे में जानने में जो आपको market में मिल जाएंगे एंड आप एक बाइंग डिसीजन बना पाएंगे कि आपके लिए बेस्ट कवर कौन सा रहेगा। साथ ही साथ हम बात करेंगे कि कवर अप्लाई करने की प्रॉपर टेक्निक क्या है एंड क्या क्या स्टेप्स हैं जो आपको फॉलो करना चाहिए जिससे आप अपनी नोटबुक को काफ़ी अच्छे से कवर अप कर पाएंगे। तो स्टार्ट करते हैं इस कैटेगरी ऑफ कवर्स के बारे में जान के। तो जब आप market में जाएंगे ना तो आपको बहुत सारे कवर्स मिल जाएंगे, बट अगर इनको हम क्लासीफाई करें तो तीन मेन टाइप के कवर्स होते हैं। सबसे पहले होते हैं प्लास्टिक कवर्स, then आते हैं पेपर कवर्स एंड then आते हैं laminated covers. Laminated covers basically paper cover होते हैं जिनके ऊपर आपको एक प्लास्टिक का कोट मिल जाता है। तो अब सवाल उठता है कि आपको कौन सा लेना चाहिए। तो देखिए, सबसे पहले बात करें प्लास्टिक कवर्स की, तो यहाँ पे आपको काफी कलर्स में देखने को मिलते हैं। अब स्कूल्स में जनरली ऑरेंज एंड ब्राउन वाले कवर ज़्यादा रिकमेंड किए जाते हैं। इस टाइप के जो फंकी कलर्स होते हैं ना, ये स्कूल में रिकमेंड नहीं किए जाते। तो पहले अपने स्कूल से मेक श्योर कर लें कि भाई ये वाला कवर चलेंगे कि नहीं। यहाँ पे जो मेरा पर्सनल फेवरेट होते हैं वो होते हैं गाइस ट्रांसपेरेंट कवर्स, क्योंकि वो देखने में बहुत एलिगेंट लगते हैं एंड इनका जो पीछे का डिज़ाइन होता है ना, आपकी नोटबुक का जो भी डिज़ाइन है वो भी उभर के सामने रहता है। बात करें अगले कैटेगरी की पेपर कवर्स की, तो पेपर कवर्स गाइस जनरली हमें इस टाइप के ब्राउन पेपर में मिल जाते हैं। अब इनकी क्वालिटी जो होती है वो काफ़ी एवरेज सी मुझे market में मिली, बट यहाँ पे गाइस मैं आपको रिकमेंड करूँगा हमारी थर्ड कैटेगरी जो होती है लैमिनेटेड कवर्स की। तो लैमिनेटेड कवर्स में क्या होता है, आपको यहाँ पे फॉर एग्जाम्पल ऑडी का कवर ये दिख रहा होगा, तो यहाँ पे आपको काफ़ी अच्छा सा एक ब्राउन पेपर मिलता है, उसके ऊपर आपको एक लैमिनेटेड प्लास्टिक मिल जाता है, तो क्वालिटी इसकी इंप्रूव हो जाती है। एंड ओवरऑल ये वाले जो कवर्स होते हैं आपकी नोटबुक को एक अलग ही इनका लुक होता है, तो अगर आपको इस टाइप का लुक पसंद है तो आप इसके साथ जा सकते हैं। अब सवाल उठता है कि कौन सा कवर लंबा चलेगा, कौन सा ड्यूरेबल है एंड प्रॉपर टेक्निक क्या है इनको अप्लाई करने की। तो एक एक करके हम इनको आंसर करते हैं। सबसे पहले हम ये समझते हैं कि कवर को अप्लाई कैसे करना है, तो उसके लिए क्या क्या हमें आइटम लगेंगे वो जान लेते हैं। सबसे पहले आपको लगने वाला है एक कवर का रोल, then आपको लगेंगे गाइस कुछ सिजर्स। सिजर्स यहाँ पे आप जो भी लेना वो एकदम शार्प और लॉन्ग होने चाहिए, क्योंकि इससे आपको कवर कट करने में मदद मिलेगी। Then आपको लगेगी गाइस एक स्टेपलर, कोई भी आप अपनी मनपसंद ले सकते हैं। Then आपको लगेंगे कुछ एक्स्ट्रा स्टेपल्स। साथ ही साथ यहाँ मैं आपको कुछ अलग टेक्निक भी बताऊंगा, तो आप इस टाइप का पेपर कटिंग मैट भी यूज़ कर सकते हैं एंड एक पेपर कटर एंड एक रूलर भी साथ में रखें तो अच्छा है। अब यहाँ पे कई लोग सेलो टेप भी यूज़ करते हैं, बट यहाँ पे मैं स्टेपल्स यूज़ करना ज़्यादा प्रेफर करूँगा। तो देखिए, सबसे पहले अब आपको इस टाइप का रोल मिल जाता है, तो आपको क्या करना है, अपनी जो भी नोटबुक है उसको ले लेना है एंड उसको यहाँ पे कवर पे इस टाइप से प्लेस कर देना है। Then cover को ऊपर आपको रोल करना है। अब याद रखिए जितनी भी आपकी नोटबुक की लेंथ है उससे at least three to three point five centimetres आप उसको एक्सटेंड कर लीजिए। Then यहाँ पे आप मार्क लगा लीजिए। अब यहाँ पे आपके पास इसको कट करने के दो ऑप्शन होते हैं, या तो आप स्ट्रेट फॉरवर्ड इसको ऐसे सीजर से कट कर सकते हैं, ठीक है। दूसरा ऑप्शन ये हो सकता है कि आप यहाँ पे मार्क लगा लें, then इसको पेपर कटिंग मैट पर रख के एकदम स्ट्रेट कट कर दें। सीजर से कई बार क्या होता है कि सीजर्स आड़ी टेढ़ी चली आती है तो कट अच्छा नहीं लगता, बट अगर आप पेपर कटर यूज़ करते हैं इस टाइप का रूलर रख के, तो वहाँ पे काफ़ी अच्छे से आप इसमें कट कर सकते हैं। एंड सेकंड थिंग is, जैसे ही आपकी शीट कट जाए आप इसका एक मेजरमेंट ले लें एंड उतने मेजरमेंट पे ना पहले अगर जैसे आपकी टेन notebooks हैं तो मैं आपको रिकमेंड करूंगा इस टाइप के टेन पीसेस एडवांस में ही कट करके रख लें, जिससे आपको बार बार परेशान ना होना पड़े। तो इस टाइप के आपके पीसेस कट हो जाएं तो गाइस अब हम स्टेप टू के लिए रेडी हैं। तो अब आते हैं हमारे स्टेप टू पे। तो अपनी नोटबुक को आपको यहाँ पे ऐसा प्लेस करना है एंड कवर को दोनों साइड रोल इन कर देना है। अब यहाँ पे ध्यान रखिए, आपको कवर को ज़्यादा टाइट भी नहीं करना है कि नोटबुक ऐसी बेंड हो जाए या ज़्यादा लूज भी नहीं छोड़ना, आपको एक स्नग फिट देना है। तो ऊपर वाले टॉप सेक्शन में यहाँ पे एक स्टेपल कर दीजिए, देन इसको रोटेट करिए। अब इस वाले कवर को हल्का सा आप पुल करिए, ये फिट हो जाए अच्छे से। देन गाइस यहाँ पे एक चीज़ का ध्यान रखें कि इनको हमेशा एजेस को चेक करें कि ये एक दूसरे के साथ बिल्कुल अलाइन है कि नहीं, क्योंकि अगर आगे पीछे होंगी तो कवर टेढ़ा लग जाएगा। देन आप इनको अलाइन करके यहाँ पे एक और स्टेपल कर सकते हैं। इतना होने के बाद गाइस आपको क्या करना है, अब यहाँ पे जो टॉप सेक्शन है एंड बॉटम सेक्शन है, इनको ना आप साइड से इस टाइप से कट कर दीजिए। तो यहाँ पे मैंने ऊपर एंड नीचे कट कर लिया है। अब कट करने के बाद आपको क्या करना है, इसके फ्रंट सेक्शन को इस टाइप से ओपन करना है। देन यहाँ पे ये वाला जो सेक्शन है इसको आपको बेंड करना है एंड बेंड करके यहाँ पे इसको लगा देना है। जब भी आप इसको लगाएं तो मेक श्योर करें कि एक्सेस पार्ट यहाँ निकल के ना आए, तो इसको आपको फोल्ड करना है एंड देन आप यहाँ पे एक स्टेपल कर सकते हैं। आप स्टेपल का एरिया देखिएगा, स्टेपल आप यहाँ पे करें इस पर्टिकुलर पॉइंट पे, क्योंकि यहाँ पे करने से आपके दोनों कवर्स खुलेंगे नहीं। And then guys next staple आपको इस पॉइंट पे यहाँ पे करना है। यही प्रोसेस नीचे करिए एंड पीछे की भी दोनों साइड्स के साथ करिए एंड आपका जो कवर है वो परफेक्टली आपकी नोटबुक पर बैठ जाएगा। अब काफ़ी सारे लोग ना इस कवर को यहाँ से ऐसे कट कर देते हैं एंड इसको भी फोल्ड करके अप्लाई करते हैं, बट उसमें क्या होता है गाइस, ये जो सेंटर वाला पार्ट होता है ना, यहाँ पे ये बहुत थिक हो जाता है एंड जब भी आप नेक्स्ट पेज उसके ऊपर ओवरलैप करके लिखते हैं तो वो पेज ऊपर नीचे सा फील होता है। तो इसलिए यहाँ पे इसको इतना थिक करके ओवरलैप मत करिए, जितना इस एरिया को आप पतला रखेंगे उतना ही नोटबुक पे लिखने में कंफर्टेबल आपको लगेगा। अब यहाँ पे पेपर कवर्स का एक एडवांटेज ये होता है कि पेपर कवर्स को ना आप इजीली फोल्ड करके ऐसे क्रीजेस बना सकते हो तो वो मूव नहीं होते, तो उन्हें थोड़ा बहुत ना अप्लाई करना ईजी सा हो जाता है। बट लॉन्ग टर्म में मुझे ऐसा लगता है जो प्लास्टिक कवर है वो आपको थोड़ी बेटर ड्यूरेबिलिटी दे पाएंगे। तो ओवरऑल आप यहाँ देख सकते हैं हमें कुछ इस टाइप का लुक मिलता है हमारे ऑरेंज कवर में, हमारे लैमिनेटेड कवर में, हमारे ट्रांसपेरेंट कवर में एंड कुछ इस टाइप से आपकी नोटबुक्स दिखने वाली हैं। अभी आपको पर्सनल चॉइस है कि आप किस टाइप के लुक के साथ जाना चाहते हैं। बट यहाँ पे मैं एक नोट देना चाहूँगा कि आप स्कूल से पहले कंफर्म कर लें कि कौन से कवर्स अलाउड हैं एंड देन उन्हीं कवर्स को यूज़ करें। लास्ट में बात करें Stickers की, तो Stickers आपको काफ़ी सारे टाइप के मिल जाते हैं। ऐसे creative creative stickers W W E के, छोटा भीम के, ऐसे बहुत सारे Stickers आते थे, तो आप इनमें से कोई सा भी ले सकते हैं। बट अगर मेरा पर्सनल ओपिनियन मांगे तो गाइस मुझे इस टाइप के जो सिंपल Stickers होते हैं जिन पे कोई भी ऐसा पिक्चर नहीं बनी होती, सिंपल एलिगेंट Stickers होते हैं, वो मुझे सबसे ज़्यादा पसंद है। तो उनको ही आप ले सकते हैं, उनको यहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं। वो देखने में भी बहुत एलिगेंट लगते हैं एंड आपकी इन्फॉर्मेशन भी उसमें क्लियरली शोकेस हो जाती है। एंड लास्ट गलती जो हम करते हैं वो करते हैं गाइस इनको फिल करते वक्त। तो यहाँ पे इनको फिल करने के लिए कभी भी जेल पेन्स का यूज़ ना करें, क्योंकि इन Stickers का सरफेस ग्लॉसी होता है एंड जैसे ही आपका हाथ लगेगा तो ये स्मज हो जाएंगे एंड आपका नेम स्टिकर ख़राब हो जाएगा। तो यहाँ पे आप यूज़ कर सकते हैं गाइस सीडी मार्कर्स का, क्योंकि वो स्मज नहीं होते हैं एंड ड्राई भी जल्दी हो जाते हैं। तो एक सीडी एंड परमानेंट मार्कर लेना ना भूलें। तो गाइस ये था हमारा एक शॉर्ट वीडियो ऑन कवर्स। अब आप मुझे कमेंट सेक्शन में लिख के बताइए कि आप कौन सा कवर यूज़ करना प्रेफर करते हैं एंड क्यों। मैं मिलने वाला हूं आपको नेक्स्ट वीडियो में, तब तक आप गाइस ऊपर देख सकते हैं हमारा बेस्ट पेंसिल केस वाला वीडियो, उसमें आपको पता लगेगा कि क्या क्या बेस्ट पेंसिल केसेस हैं जो आप अपने नए स्कूल सेशन के लिए ले सकते हैं। नीचे आपको एक और फैंटास्टिक वीडियो दिख रहा होगा। I will see you in the next one, till then take care guys, bye bye.